हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो माई चैनल क्रीट फॉर स्टेडी दोस्तों हमने पिछले वीडियो में एक्सरसाइज 9.1 कंप्लीट कर जा था और आज के वीडियो में हम एक्सरसाइज 9.2 कंप्लीट करने वाले हैं इसमें टोटल तीन कौसन है और तीनों कौसन हम आज इस लों की संख्या निमल लखी थैंगत वर्स मतलब क्या आथ है पिछले वर्स ठीक किसी होट्स में पिछले वर्स रहत हैं बलव के संख्या दे गये जितने बल्व खरी दे गए था यहां सिटमबर ऑक्टूबर नमंबר दिसंबर से पर हैपटूबर में साथ बल्व और नमंबर में 75 और दिसम्बर में 15 बल्व उप्युक्त सारणी सारनी को एक चित्र लेख द्वारा ने रूपित किजिए एक चित्रokol बन की बराबर लेंगे यहां पर यह सारनी दी गई है इसको जैसे यहां पर लिखा आया वैसे हम यहां पर लिख देंगें यहां महेना है महीना हम लिख देते हैं और फिर उसके नीचे क्या है सितंबर सितंबर अक्टूबर नवंबर और दिसंबर इस तरह से हैं यह हो गए चार मेने अब यहां पर क्या है बल्वों की संख्या तो पहले हम यहां पर लिख देते हैं बल्वों की संख्या ऐसे लिख दिया हमने अब क्या करना है हमें यहां पर जैसे की संख्या दिया गया है 45, 60, 75 और पंदर संख्या दिए लेकिन हमें इहां पर संख्या नहीं लिखना है। यहां पर हमें चित्रा लेख द्वरा.. चित्र बनाना है बल्व का चित्र बनाना है तो हम ऐसे यहां पर कितने बल्व का चित्र बनाएंगे जिससे कि वह 45 बल्व हो जाए हमें पूरा 45 बनाना नहीं है पूरा जैसे कि यहां पर 45 बल्व है तो हमें 45 बल्व नहीं बनाना है हम यहां पर एक बल्व को कितने बल्व के बरावर मानेंगे, जो कि यहां पर उतना बल्व बनाने पर 45 बल्व हो जाए, जैसे कि माल लिजिए हम एक बल्व को, एक बल्व को मानते हैं, 5 बल्व के बरावर, ठीक है, एक बल्व को हम 5 बल्व के बरावर मान रहे हैं, यहां पर हमने एक बल्व को 5 बल्व के बरावर माना यहां पर है 45 बलव, ठीक है, यहां पर? 45 बलव हैं, तो 5 को 9 से पुना कर देंगे, तो कितना हो जाएगा? så 45 हो जाएगा, यानि कि हमें यहां पर 9 बलव बनाने क्यों जरूरत है, यहां पर हम 9 बलव बनाएंगे, तो कितना हो गीइदशा testify 45? क्योंकि हमने एक बल्व को माना है 5 बल्व के बराबर तो हम यहाँ पे 9 बल्व बना लेते हैं यहाँ पे हम कुछ भी symbol दे सकते हैं बल्व type का कुछ भी symbol जैसे कि यहाँ पे हमने इस तरह से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ठीक है? यहाँ पे 9 बल्व हमने बनाए 3, 3, 6 और 39 तो एक बल्व को हमने 5 बल्व के बराबर माना है तो यहाँ पे कितने होगे? टोटल 45 बल्व अब है यहाँ पे 60 बल्व 60 बल्व हैं तो हम 5 को अगर 12 से गुना करेंगे तो कितना हो जागा हमने 60? यानि 60 बल्व हो जागा एक बल्व को जब हमने 5 बल्व के बराबर माना है तो यहाँ पे हमें 12 बल्व बनाने होंगे तो यहाँ पे हम 12 बल्व बना लेते हैं तो टोटल बल्व की संख्या कितनी हो गई? 60 जैसे यहाँ पे सितंबर में है 45 बल्व तो यहाँ पे सितंबर में अब वो गया 45 बल्व यूकि एक बल्व को हमने 5 बल्व के बराबर माना है अक्टूबर में है 60 बल्व तो October में यहाँ पे 60 बल्व हो गया, क्योंकि यहाँ पे हमने 12 बल्व बनाए है, देख सकते हैं, 3, 3, 6, 3, 9, 10, 11, 12, यहाँ पे 12 बल्व है, तो October में 60 बल्व, अब है November में 75 बल्व, 75 बल्व है तो अब हमें यहाँ पे 15 बल्व बनाना परेगा, तो यहाँ पे हम 15 बल्व बना 13 14 15 टोटल हमने यहाँ पर बना लिया 15 बल्व एक बल्व पांच बल्व के बरावर है तो नॉम्बर में कितना होगा है टोटल 75 बल्व अब दिसंबर में है 15 बल्व 15 है तो 5 को हम 3 से जब गुना करेंगे तो 15 आ जाता है तो यहाँ पर हमें सिर्फ 3 बल्व बनाने की जुरत है एक दो और यह 3 तीन बल्व बना लिया इसका मतलब होगा कि यहाँ पर दिसंबर में होगे 15 बल्व आई होप आपको यह फर्स नमबर का कॉसन समझ में आ गया होगा और अगर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्सेल में कमेंट करके पूछ सकते हैं तो चलिए हम सेकंड नमबर का कॉसन बनाते हैं सेकेंड नमर का कॉसन है पतना सहर के एक माध्यमिक विद्याले में पढ़ने वाले विद्यार्थियों की कुल संख्या विभिन वर्सों में 90.5 दोरा प्रदर्शित हैं यहाँ पर विद्यार्थियों की संख्या दी गई है 2004 में माध्यमिक विद्याले में पढ़ने वाली विद्यार्थी की संख्या कितनी थी 2004 में 250, 2005 में 300, 2006 में 450, 2007 में 350 और 2008 में 400 थी तो यहां मैं बोल रहा है कि एक संकेत का प्रियोग करके यहां पर इस संकेत का प्रियोग करना है जो 50 विद्यार्थियों को निरूपित करता है एक चित्रलेक बनाईए और निमन प्रशनों के उत्तर दीजिए तो यहाँ पर ये संकेत 50 विद्यार्थियों को निरूपित कर रहा है यानि कि एक संकेत 50 विद्यार्थियों को दर्शा रहा है तो यहाँ पर हमें किस तरह से बनाना है चित्रले पहले यहाँ पर क्या दिया है वर्स है तो वर्स हम यहाँ पर लिख लेते हैं फिर 2004, 2005, 2006, 2007 और 2008 अब है विद्यार्थियों की संख्या तो यहाँ पर हम लिखेंगे विद्यार्थियों की संख्या विद्यार्थियों की संख्या यहां पर हमीने लिखा अब इहां पर कितना विद्यार्थि है जिए2004 में 250 है 2005 में 300 है 2006 में 450 207 में 300 2008 में 400 इस तरहESE तो यहां पर जो यह संख्या दि गई है इसे हमें चित्रा लेख द्वारा डर्साना है जैसे यहां पर एक संकेत दर्शारा है 50 विद्यार्थी को, तो हम ऐसे कितने संकेत लेंगे, जिसे कि हमारे 250 विद्यार्थी हो जाएंगे, तो 50 है तो हमें लेना पर एगा 5 संकेत, 50 को जब हम 5 से गुना करेंगे, तो हमारा कितना हो जाएगा 250, तो यहां पर हम 5 संकेत बनाए यहां पर हमने 5 संकेत बना दिया इसका मतलब है कि यह 250 विद्यार्थी को दसा रहा है क्योंकि एक संकेत यहां पर 50 विद्यार्थी को दसा रहा है अब हमें बनाना परेगा 6 संकेत यहां पर हम लिख देते हैं कि एक संकेत दर्शा रहा है 50 विद्यार्थी को तो हमें बनाना परेगा 5 संकेत और हो जाएगा हमारा 250 विद्यार्थी यहां पर 2005 में है 300 विद्यार्थी तो इसे चित्रालेक द्वरा दर्शाना है संकेत बना के दर्शाना है तो 50 विद्यार्थी है एक संकेत 50 विद्यार्थी को दर्शा रहा है तो हम 6 संकेत बनाएगे तो हमारा 300 विद्यार्थी हो जाएगा तो यहां पर हमें 6 संकेत बनाना ह होगा कि यहां पर हमने 6 संकेत बना लिया तो इसका मतलब है कि यह संकेत जो है तीन सवी द्यार्थी को दर्सा रहा है एक संकेत 50 ही द्यार्थी को तो 6 संकेत तीन सवी द्यार्थी को अब यहां पर 2006 में हैं 450 संकेत तो 50 को हम किसे गुना करेंगे मतलब हमें कितना संकेत बनाना परेगा जिससे कि हमारे 450 विद्यार्थी हो जाएंगे तो 50 को जब हम 9 से गुना करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा चार सा पचास विद्याती हो जाएगा तो हमें यहाँ पर 9 संकेत बनाने होंगे तो इसी तरह से हमें 9 संकेत यहाँ भी बना लेना है 9 संकेत का मतलब है कि सारे 400 विद्याती यानि 450 विद्याती 2007 में 350 विद्याती तो 50 को हम गुना करेंगे 7 से यानि कि हमें यहाँ पर 7 संकेत बनाने होंगे तो इसी तरह हमें 7 संकेत यहाँ पर बना लेना है साथ संकेत यानी की 3050 विद्यार थी 2008 में हैं 40 मीद्यार थी तो 50 को हम गुणा करेंगे आठ से आठ से गुणा करेंगे तो 400 हो जाएगा यहां पर हमें 8 संकेत बनाने होंगे तो हम यहां पर 8 संकेत बना लेते हैं तो यह थी हमारी सार्णी इसी तरह की हमें सार्णी बनानी थी और इसका कॉसन हम देखते हैं ए नमबर का कॉसन है वर्स 2006 में कूल विद्याठ्यों की संख्या को कितने संकेत निरूपित कर रहे हैं तो यहाँ पर हम देख लेते हैं वर्स 2006 में विद्याठ्यों को कितने संकेत निरूपित कर रहे हैं तो यहाँ पर कूल संकेत कितने हैं 9 संकेत हैं तो इसका आंसर हो जाएगा 9 यहाँ पर हम 9 लिख देंगे और यह हो जाएगा हमारा ए नमबर का आंसर फिर बी नमर में है वर्स 2004 में कुल विद्यार्थों की संख्या को कितने संकेत निरूपित कर रहे हैं अब 2004 में देखना है 2004 में कुल संकेत हैं 5 विद्यार्थों की संख्या को 5 संकेत निरूपित कर रहे हैं तो यहाँ पे हम 5 लिख दें यहाँ पर हम लिग देंगे 2004 में खुल विद्यार्थों की संख्या को 5 संकेत 5 संकेत निरूपित कर रहे हैं निरूपित करना मतलब होता है दर्साना यानि कि 2004 में 5 संकेत जो हैं विद्यार्थों की संख्या को दर्सा रहे हैं दोस्तों यहाँ पर B नंबर में है कोई और संकेत लेकर जो एक सविध्यार्थों को निरूपित करता है एक चित्रा लेख बनाईए साथ में यह भी बताईए कि कौन सा चित्रा लेख अधिक सूजना प्रद है तो यह भी वैसे ही बनाना है जैसे मैंने आपको बताया है यह न वह को पर पाहँ पांच गांच में ट्रेक्टरों प्रशन यहां और राख्ट कि संक्या है उत्तर दीजिए नहीं को यहांँnant पर ही आंक है तो अंक के जगह पर हमें ट्रेक्टर ही बनाना परेगा जैसे यहां पांच है गॉंड में पांच ट्रेक्टर है तो यहां पर हमें पांच ट्रेक्टर बना देने हैं यहां पर गॉंड में चार ट्रेक्टर है तो चार ट्रेक्टर बना देंगे फिर गॉंड में साथ ट्रेक है यहाँ पर हम लिख देंगे गाउं और गाउं A B C D और E फिर इदर है ट्राक्टरों की संख्या ट्राक्टरों की संख्या ठीक है गाउं A में ट्राक्टर किसम क्या पांच है तो हम यहां पर पांच ट्रेक्टर बना देंगे वैसे मुझे तो ड्रोइंग करने नहीं आती है तो मैं यहां पर कुछ भी फिगर बना देती हूँ आप समझ आईएगा यहां पर यह ट्रेक्टर यह tractor 5 हमें यहाँ पर बनाना है जो की कॉसन में लिखा गिया है 5 tractor है तो यहाँ पर हमें 5 tractor बना देने हैं फिर B में गौं B में है 4 tractor तो यहाँ पर हम 4 tractor बना देंगे इस तरह से फिर गौं C में 6 tractor है तो यहाँ पर हम बना देंगे 6 tractor एक और यह दो तीन चार पांच और यह छे छे ट्रक्टर हो गए अब गौं D में है 7 tractor तो यहाँ पर हम 7 tractor बना देंगे एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ गौं E में है दो tractor तो यहाँ पर हम दो बना देंगे दो tractor इस तरह से बना देंगे ठीक है तो यही सारणी हमें यहाँ पर बनाना था वहाँ पर अंक था ट्रक्टरों की संख्यांकों में लिखी वी थी यहाँ पर चीटरणा आपको धर साना था कितने कौंसे गौं में कितने tractors हैं अब यहाँ पर अं नंमर में कॉसन क्या है किस गौं में ट्रेक्टरों की संख्या सबसे कम है तो कौन से गौं में सबसे कम है गौंई में ट्रेक्टरों की संख्या सबसे कम है गौंई में सिर्फ दो ट्रेक्टर हैं तो यहां पर हम लिखेंगे गौंई ठीक है एनमर का असलोंज़ा जाँगा क्या ईग बईनबर में है किस गाउं में ट्रेक्टरों की संख्या अधिकतम है यहाँ इब देख सकते हैं कौन से गाउं में सबसे ज्यादा ट्रेक्टर की संख्या inm Beach साहथ ट्रैक्टर है गाओ दिमें तो इसमें हम लिख देंगे गाओ डी यहां पर इस नमबर में बोल रहा है कि पाचों गाओं में कुल मिलाकर कितने ट्रैक्टर हैं इसके लिए मैं इस सब को जोड़ना परेगा तो इस सब को जोड़ के आ जाएगा चौबीस तो पांचों गाओं में कुल मिलाकर चौबीस ट्रैक्टर है ठीक है चौबीस ट्रैक्टर तो यह हमारा हो गया थार्ड नंबर का कॉस्टन कंप्लीट और यहां पर हमारा एक्सराइज एक्सराइज 9.2 कंप्लीट होता है और हम नेक्स्ट वीडियो में एक्सराइज 9.3 स्टाट करेंगे और लोस्तों आई होप आपको यह चैप्टर अच्छी समझ में आग्या होगा इसमें ज्यादा कुछ नहीं था यह बहुत एजी चैप्टर था तो अगर आपको मेरा वीडि यह में